Hello guys, welcome back to the channel. आज हम बात करने वाले हैं एक छोटे से topic relation between context free grammar and PDA के बारे में। ठीक, इसमें क्या होता है कि आपको एक CFG दे रखी होगी या फिर आ, एक लैंग्वेज दे रखी होगी, उस लैंग्वेज के रिगार्डिंग आपको CFG लिखनी होगी और उसके लिए क्या PDA डिज़ाइन करना होगा। PDA डिज़ाइन करने से मतलब ये नहीं कि आपको पूरा एक आ, टेप बनानी पड़ेगी या स्टैक बनाना पड़ेगा, फाइनाइट स्टेट कंट्रोल बनाना पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं। इसमें क्या होता है, एक आपको एक ब्लॉक डिज़ाइन करना पड़ता है, ठीक, और उस जो ब्लॉक होता है उस ब्लॉक के कुछ एलिमेंट होते हैं, उन एलिमेंटों के रिगार्डिंग आपको सॉल्व करना होता है। ठीक, देखते हैं। Let we have a CFG that is G set of non terminal sigma और production rules and starting symbol of the grammar. I think आप इन चारों टर्म से अवेयर होंगे। ये आपको यूनिट थर्ड में पढ़ाया गया था कि सेट ऑफ नॉन टर्मिनल्स क्या होते हैं, सिग्मा क्या होता है, प्रोडक्शन रूल्स क्या होते हैं और starting symbol of the grammar क्या होता है। ठीक, then we can construct an equivalent PDA. तो हम क्या करेंगे, इनके रिगार्डिंग एक CFG के रिगार्डिंग क्या एक इक्विवेलेंट PDA डिजाइन करेंगे। उसमें वो क्या करेगा, जो PDA होगा वो N of A, N of A आपको दो टर्म्स बताए थे, N of A and T of A. ये किस टी ऑफ ए हम यूज करते हैं जनरली बाई फाइनल स्टेट और बाई एम्प्टी स्टोर। जब PDA डिजाइन किया था ना पीछे, तो वहां लिख रखा होता था कि कैसे करना है बाई फाइनल स्टेट और बाई एम्प्टी स्टोर। ठीक, तो यहाँ क्या है, जो इसके रिगार्डिंग जो PDA जनरेट होगा या जो बनेगा वो क्या है, एन ऑफ ए एक्सेप्ट करेगा। ठीक, एन ऑफ ए में आपके पास क्या क्या होगा, एक तो क्यू, क्यू क्या होता है, Q is a set of state, जितनी भी स्टेट उसके अंदर यूज हुई हैं। सिग्मा समझ रहे होंगे सिग्मा क्या होता है, ठीक, set of non terminals and sigma, कुछ नॉन टर्मिनल्स और सिग्मा के पार्ट। सिग्मा एक तरीके से आप कैपिटल लेटर या small letter, capital letters basically होते हैं आपके set of non terminals and small letters होते हैं आपके टर्मिनल्स। ठीक है, डेल, डेल क्या होता है, ट्रांजिशन फंक्शन होता है, ये, ये दिखाता है ट्रांजिशन कि कहाँ मूव कर रहा है, ठीक, किस स्टेट से किस स्टेट की तरफ मूव कर रहा है। Q, Q is the initial state, basically यहाँ क्यू नॉट होना चाहिए था, Q naught. S, S is a starting symbol of the grammar and phi, phi is the last element of the PDA या फिर लीस्ट एलिमेंट। ठीक, if the last element of PDA is phi और मिसिंग, या फिर वो लास्ट एलिमेंट आपका फाई होगा या वो मिसिंग होगा ही नहीं, ठीक है, then it's so that PDA accepting language by empty stack, यानी कि ये सिर्फ यहाँ लिखा गया है, अदरवाइज ये कभी-कभी होता है और नहीं भी होता, ठीक। तो बेसिकली ये सारी चीज़ें तो हम कैलकुलेट इजीली डिज़ाइन कर लेंगे। अब क्या है, हमें जो डिज़ाइन करना है इसका डेल पोर्शन डिज़ाइन करना है। डेल पोर्शन से मतलब है इसका ट्रांजिशन डिज़ाइन करना है, ठीक। ट्रांजिशन बेसिकली दो तरीके से देखा जाता है। आपका जो ग्रामर है, जो ग्रामर के जो प्रोडक्शन रूल हैं वो नल पर कहाँ कहाँ मूव किए हैं, ठीक, that is the epsilon closure, ठीक, ये इस नल पर कहाँ कहाँ मूव किया है, ठीक है। और फिर ये देखा जाता है यही स्टेट आपकी सेट ऑफ टर्मिनल्स पे कहाँ कहाँ मूव करी है, ठीक। और जो सेट ऑफ टर्मिनल्स वो आपके बिलोंग करेंगे किसको, सिग्मा को। और जो आपका ये, ये क्या है, नॉन टर्मिनल। नॉन टर्मिनल्स कहाँ, ये प्रोडक्शन रूल से जनरेट हुआ होगा, ठीक। अब इन दोनों रूल्स के रिगार्डिंग मैं आपको न्यूमेरिकल सॉल्व कराता हूँ, जिससे कि आप इजीली समझ पाएंगे कि इस टॉपिक के अंदर आपको करना क्या है, ठीक। Design a PDA by using CFG for a given language. आपको क्या दे रखा है, एक लैंग्वेज दे रखी है। लैंग्वेज कुछ इस प्रकार है, ए की पावर एन, बी की पावर टू एम, सी की power N, N comma M greater than equals to zero. अब सबसे पहले आपको इस लैंग्वेज के रिगार्डिंग एक CFG लिखनी होगी। अब CFG कैसे लिखेंगे इसके लिए, तो ये, ये जीरो, अ, रिप्रेजेंट कर रहा है कि आपकी जो लीस्ट वैल्यू जो एक्सेप्ट जो करेगा वो क्या करेगा, नल को, ठीक है। एट अ टाइम एन और एम की वैल्यू जीरो हो गई तो क्या है, ये स्ट्रिंग कुछ जनरेट नहीं करेगी, नल जनरेट करेगी, ठीक है। एक टाइम पे आपकी एन की वैल्यू को वन माना, एम की वैल्यू को जीरो माना, तो ए सी, बी की वैल्यू को वन माना, एन की वैल्यू को जीरो माना, बी डबल बी, ठीक। तो ऐसा ही कुछ सीक्वेंस आपका लास्ट तक जनरेट होता रहेगा, जिसमें ए और सी की वैल्यूज आपकी क्या रहेंगी, हमेशा इक्वल रहेंगी, ठीक। तो हमने क्या किया कि एक स्टार्टिंग सिंबल लिया एस, इसको क्या है, सबसे पहले आपने लीस्ट स्ट्रिंग नल प्रोड्यूस की, ठीक। देन उसके बाद क्या हमने ए एस सी यानी कि ए सी ये वाली स्ट्रिंग प्रोड्यूस की, ठीक। अब इसके बाद क्या आता है हमारे पास, डबल बी। ये क्या है, डबल बी से हमें ये पता चला इसकी पावर डिफरेंट है, बी की पावर टू एम है, बी की पावर टू एम है, ठीक। अगर मैं इसे इसके साथ ऐड करूंगा तो ये एक टाइम पे ऐसा आएगा कंडीशन कि ये यहाँ पर आगे जो और स्ट्रिंग इससे जनरेट होंगी वो जनरेट नहीं हो पाएंगी। तो हम क्या है, इसको एक नए नॉन टर्मिनल के साथ एसोसिएट कर देते हैं, ठीक है। अगर मैं बी की वैल्यू नल रखता हूं तो यहाँ पे लिस्ट स्ट्रिंग मुझे क्या मिल जाएगी, डबल बी मिल जाएगी, दैट वन, ठीक। अगर इस पूरे से मैं null comma A C and double B, ठीक, ये सारी चीजें जनरेट कर सकता हूं, ठीक।
अब जो दो आपको वहाँ रूल दिखाए गए थे, तो by using R one, R one के अंदर क्या था कि आपका ये आर वन है, नल पर आपका जो स्टेट है वो कहाँ कहाँ मूव कर रही है, कहीं मूव कर रही हैं या नहीं कर रही हैं, ठीक है। तो देखिए पहली बात, जब हमारा जो है transition with the help of null देखा जाएगा तो उसको हम करली ब्रेसेस के अंदर लिखते हैं। अगर ट्रांजिशन नल के साथ नहीं देखा जा रहा है तो उसको हम करली ब्रेसेस के अंदर नहीं लिखते हैं, ठीक। तो देखिए हमने ये देखा था एस के प्रोडक्शन में और ए के प्रोडक्शन में दोनों जगह नल आ रहा था, ठीक। तो नल एस के प्रोडक्शन में आपकी तीनों स्टेट लिख दी हमने, नल आपका ए के प्रोडक्शन में, देन ये, ठीक, यही तो था स्टार्ट। और जो ए वाली थी वो कुछ इस प्रकार थी, ठीक। अब by using R two, R two में क्या था, आर टू के अंदर जो था आपके आ, जितने भी टर्मिनल थे उनके रिगार्डिंग लिखेंगे, ठीक, उनके रिगार्डिंग लिखने का तरीका। तो बेसिकली कितने टर्मिनल थे इसके अंदर, ए बी और सी, तीन टर्मिनल हैं, ठीक। तो सबसे पहले ए के लिए, फिर ये बी के लिए, फिर ये सी के लिए। अब क्या है, हम इसका एन ऑफ ए ब्लॉक तैयार करेंगे। सबसे पहले था क्यू, इसमें कितनी स्टेट यूज हुई, एक ही स्टेट यूज की हमने क्यू, ठीक। देन आपका सिग्मा, सिग्मा के कितने पार्ट हैं, सिग्मा के यानी सिग्मा के जो मेंबर हैं कितने हैं, ए बी सी तीन ही है। फिर आपका था बी एन और यूनियन सिग्मा, बी एन आपके दोनों नॉन टर्मिनल्स और सिग्मा डेल। अब ये सारे क्या हमने डेल ही कैलकुलेट किए हैं। क्यू और एस, एस क्या था आपका स्टार्टिंग सिंबल, क्यू आपका इनिशियल स्टेट, ठीक। तो ये ब्लॉक क्या है, एक आपके PDA को रिप्रेजेंट करता है, और PDA भी कौन सा है, ये एम्प्टी स्टोर वाला, ठीक। अब ये मैंने क्या है यहाँ पे ये पिछले वाले क्वेश्चन की तरह कंप्लीटली जो ब्लॉक है आपका वो डायरेक्टली लिख दिया है। अब क्या है, मैं जो स्ट्रिंग दे रखी थी उसको चेक करूंगा कि उस स्ट्रिंग को पास करने पे कंप्लीटली मुझे फाइनल एम्प्टी स्टोर मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, ठीक है। सबसे पहले क्या है, मैं उन सेट ऑफ प्रोडक्शन को लिखता हूँ।
क्योंकि अब इनकी ज़रूरत पड़ेगी यहाँ पे। ठीक, पहले आपकी स्टेट जो यूज़ हुई है, जो स्ट्रिंग आपको चेक करनी है वो, और स्टार्टिंग सिंबल। स्टार्टिंग सिंबल क्या है हमारा, एस। अगर बी स्टार्टिंग सिंबल होता तो हम यहाँ बी लिखते। ठीक, तो सबसे पहले Q comma zero one zero one zero की पावर फोर था, जीरो वन फोर टाइम जीरो। ठीक, मैंने अपने एस को रिप्लेस किया। एस किससे रिप्लेस हो सकता है, जाहिर सी बात है जीरो डबल बी से, जीरो डबल बी, और जीरो से जीरो कैंसिल आउट कर दिया और रिमेनिंग को ऐसे लिख दिया Q comma one four time zero B B. ठीक, अब बी, मैं अपने बी को किस किस से रिप्लेस कर सकता हूँ, zero S one S and zero. ठीक, तो मैं क्या करूंगा, जो पहला वाला बी होगा मेरा, जो पहला वाला बी होगा इसको मैं इस वाले, इसके सेकंड प्रोडक्शन से रिप्लेस करूंगा। ठीक है, Q comma one four time zero one S B, क्योंकि मुझे क्या स्ट्रिंग सॉरी बिट मैच करनी है, अगर बिट मैच होगी तो मैं उन्हें कैंसिल कर दूंगा, वन से वन कैंसिल आउट। अब मेरे पास क्या बचा, four time zero S and B. ठीक, अब मैं इसको जीरो डबल बी से रिप्लेस करता हूं। अब जीरो डबल बी से रिप्लेस क्यों करता हूं, क्योंकि एक बार में जब मैं इसको जीरो डबल बी से रिप्लेस करूंगा एस को, तो मेरे को दो बी मिल जाएंगे। ठीक, जीरो, अब यहाँ हो गए ट्रिपल बी। ठीक, पहले जीरो से जीरो कैंसिल आउट किया, मेरे पास बचे तीन जीरो और तीन बी। बी क्या है, बी आपका एक सेट ऑफ नॉन टर्मिनल है जिसने जीरो को होल्ड कर रखा है, तो मैं one by one, one by one, एक एक जीरो को एक एक बी के साथ रिप्लेस करता चला जाऊंगा। ठीक है, और लास्ट में मेरे को क्या मिलेगा कि ना तो स्ट्रिंग ही बचेगी और ना ही कोई प्रोड्यूस होने के लिए सेट ऑफ टर्मिनल बचेंगे। ठीक है, जिससे कि मैं फर्दर काम कर सकूं। तो इससे क्या पता चला कि यही देखना था मुझे, यही देखना था कि क्यू कॉमा नल, ये, ये कंडीशन होती है किसकी भाई, फाइनल स्टोर की। ठीक, तो ये कुछ दो छोटे-छोटे से क्वेश्चन थे। Thank you.